तो दोस्तों ये रहा मेरे पास में HDFC का business money back credit card. तो इसकी लिमिट है वो 17,000 से बढ़कर 1 लाख रुपए हो चुकी है। तो कैसे लिमिट मेरी इंक्रीज हुई बिना किसी ऑफर के, कैसे मैंने डॉक्यूमेंट्स भेजी, क्या पूरा प्रोसेस है, लिमिट अगर आप भी बढ़वाना चाहते हैं तो कैसे बढ़वाएंगे, पूरा क्या प्रोसेस है, वो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक नए शानदार वीडियो में। तो आप देख सकते हैं हमारे क्रेडिट कार्ड की लिमिट है वो 17,000 से बढ़कर 1 लाख रुपए हो चुकी है। लेकिन यानी कि हमें बिना किसी ऑफर के हमारी लिमिट बढ़ चुकी है। यानी बहुत को क्या होता है, क्रेडिट कार्ड पर यहाँ पर ऑफर देखने को मिलता है, जिस ऑफर से वो लिमिट इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऑफर नहीं मिल रहा है तो उसके बाद में भी आप क्रेडिट कार्ड की लिमिट है वो बढ़वा सकते हैं। तो देखिए ये जो मेरा कार्ड है इसे 1 साल पुराना हो चुका है, यानी 1 साल हो चुका है। आप 6 महीने बाद अपनी लिमिट है वो इंक्रीज करवा सकते हैं। अब लिमिट इंक्रीज करवाने से पहले आपको ये चीज़ें जरूर ध्यान में रखनी चाहिए कि जो आपने रिपेमेंट वगैरह की है वो टाइम टू टाइम पेमेंट किया या नहीं किया। तो देखिए सबसे पहले मैं बता देता हूँ, मेरे पास में है HDFC का business money back credit card. तो जो इसकी पहले लिमिट थी यहाँ पर आप देख सकते हैं 17,000 रुपये इसकी पहले लिमिट थी, और अब टोटल लिमिट हमारी यहाँ पर 1 लाख रुपए हो चुकी है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यानी कि हमारी 83,000 जो लिमिट है वो बढ़ा दी गई है, एक साथ में 83,000 जो हमारी लिमिट है वो बढ़ चुकी है। यानी काफ़ी बड़ी लिमिट है, जो कि बहुत सारे कार्ड हैं जो कि इतनी लिमिट नहीं बढ़ाते, लेकिन इन्होंने काफ़ी अच्छी लिमिट हमें दे दी है। तो अभी लिमिट देने के पीछे क्या फैक्टर हो सकते हैं, तो देखिए यहाँ पर आपकी जो ITR या आपका सैलरी स्लिप होता है उसके अकॉर्डिंग, और साथ ही में आपका सिबिल स्कोर भी काफ़ी अच्छा होना चाहिए। तो यहाँ पर जो मेरा सिबिल स्कोर है वो 750 था सिबिल वाला, और बाकी एक्सपीरियंस वगैरह वो तो काफ़ी ठीक ठाक ही होते हैं, लेकिन सिबिल आपका है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए, तो आपकी लिमिट भी वो बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर अगर आपको भी कोई ऑफर नहीं मिलता है तो आप कैसे लिमिट आपकी बढ़ाएंगे। तो देखिए सबसे पहले लिमिट बढ़ाने के लिए अगर आप इनको मेल करेंगे तो मेल में अगर आप कोशिश करेंगे अगर यहाँ से ऑफर है तो वो आपको डायरेक्ट लिमिट है वो बढ़वा देंगे, आपको ऑफर देखने को मिल जाएगा। माई HDFC card से आप ऑफर है वो चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ऑफर नहीं मिलता है तो सबसे पहले इनको एक मेल कर देना है। मेल ID ये रही, इस पर आपको लिख देना है कि भाई मेरे जो क्रेडिट कार्ड है उसकी लिमिट इंक्रीज करिए। तो वहाँ पर आपको कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स देखने को मिल जाएंगे कि क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। देखिए अगर आपको ऑफर नहीं मिलता है तो फिर आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स सेंड करना होगा। सेंड कहाँ पर करना होगा, तो यहाँ पर एड्रेस है HDFC card division Chennai वाला एड्रेस है, तो इस पर आपको डॉक्यूमेंट्स है वो भेज देना है। तो डॉक्यूमेंट्स क्या क्या भेजेंगे, तो देखिए यहाँ पर आप मेल करेंगे तो वहाँ पर आपको जो है आपका आंसर मिल जाएगा। तो मैं आपको मोटा मोटा बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आपको लेटेस्ट आपकी रिटर्न जो फाइल होती है, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल, वो आपको यहाँ पर देनी होगी। तो देखिए उसमें आपको एक एनक्लोजमेंट रिसिप्ट देखने को मिलती है और साथ ही में वहाँ पर एक कंपोजिशन फाइल देखने को मिलती है जो कि बैक साइड में उसके लगी हुई होती है, तो एक वो आपको दे देनी है। एक आपको यहाँ पर आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड है वो वहाँ पर अटैच कर देना है, और साथ ही में एक आप सिग्नेचर फॉर्म है वो भी यहाँ पर अपडेट कर दीजिए। सिग्नेचर फॉर्म क्या होता है और जो हमें लिमिट इंक्रीज का जो फॉर्म है वो कहाँ मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का फॉर्म है। अगर आपको फॉर्म चाहिए, दोनों फॉर्म चाहिए, तो आप मेरे जो Instagram पर अगर आप उसे मैसेज करेंगे और मुझे फॉलो करेंगे तो मैं आपको वहाँ पर जो दोनों PDF है उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड करके प्रिंट करके आप चेन्नई एड्रेस पर भेज सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अगर आपको दो भेजने के भी दो ऑप्शन देखने को मिले। अगर आपके पास में कोई HDFC bank की जो ब्रांच है तो वहाँ पर आप जाइए और जो डॉक्यूमेंट्स है उसे आप सबमिट कर दीजिए। अगर आप HDFC की कोई ब्रांच नहीं है आपके पास में, आप कोई दूर ग्रामीण इलाकों में रहते हैं, तो आप शायद जो स्पीड पोस्ट होता है उससे आप भेज सकते हैं। तो स्पीड पोस्ट पर आपको जो एड्रेस है इस प्रकार से यहाँ पर ये एड्रेस है वहाँ पर टाइप कर देना है और फिर आपको ये डॉक्यूमेंट्स भेज देना है। अब देखिए डॉक्यूमेंट्स भेजने के बाद में कितना टाइम लगेगा, तो देखिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स पहुँचने में अगर आप स्पीड पोस्ट कराते हैं तो 5 से 7 दिन का टाइम लगता है। बाकी रजिस्ट्री कराएंगे तो 7 से 8 दिन का टाइम यहाँ पर लगता है। अगर आप, मैं कहूँगा कि आप स्पीड पोस्ट करवाए आपका जल्दी चला जाएगा। तो देखिए वहाँ डिलीवर होने के बाद में, जैसे मान लीजिए कि भाई आपने 1 तारीख को डॉक्यूमेंट सेंड किया, आपका डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर डिलीवर हुआ 6 तारीख को, तो अब आपको देखिए कम से कम आपको 15 दिन वेट करना होगा। तो 15 दिन वेट करेंगे तो उसके बाद में आपकी लिमिट है इंक्रीज हो जाएगी। तो इसमें आपको जरूर ध्यान में रखिए कि आपको यहाँ पर जरूरी नहीं कि आपकी लिमिट इंक्रीज ही हो जाएगी। लिमिट इंक्रीज होने से पहले आपको कुछ फैक्टर देखे जाते हैं। आपका जो ITR है उसे वेरीफाई किया जाता है, आपका पेन नंबर वेरीफाई किया जाता है, जो आपने सिग्नेचर वगैरह दिए हैं उन्हें भी वेरीफाई किया जाता है। अगर सब कंप्लीट हो जाता है तो आपकी लिमिट वो बढ़ जाएगी। लिमिट बढ़ने के पीछे आपका सिबिल स्कोर बहुत ही मैटर करता है, ये चीज़ आप जरूर ध्यान में रखिए। तो इस प्रकार से अगर आप भी HDFC credit card की लिमिट बढ़वाना चाहते हैं बिना किसी ऑफर के, तो डायरेक्ट लिमिट है वो बढ़वा सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इस प्रकार का हमारा वीडियो था। अगर इससे संबंधित आपका कोई सवाल, डाउट, क्वेरी था आप कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।